गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो देखिए, सुबह के बज चुके हैं छः और नाश्ता बनाने की तैयारी है, साफ़ सफाई सब हो चुकी है। तो आइए चलते हैं किचन में। उससे पहले देखिए, जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और जिस तरह से आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, अगर इसी तरह से मेरी वीडियो देखेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और देखिए, अब चलते हैं किचन में। तो breakfast की तैयारी है, तो आज क्या बनाते हैं, चलते हैं।
देखिए, सबसे पहले मैंने ये फ्रिज में से दूध निकाला है और एक चूल्हे पे मैंने गैस पर दूध गर्म होने के लिए रख दिया है और दूसरे पे मैं ये चाय बनाने रखने वाली हूँ, क्योंकि आज चाय का मन है। गर्मियों में वैसे हमारे घर पर बहुत कम चाय बनती है, दूध से काम चला लेते हैं। तो इशिका दूध नहीं पीती है, इसलिए कभी कभी वो चाय पीती है, वरना वो भी चाय नहीं पीती है। मैंने चाय बनाने के लिए रख दिया, रख दी है और इसमें चीनी और चाय की पत्ती डाल दी है और उसमें मैं दो लौंग और ऐड करने वाली हूँ। तो देखिए, यहाँ पर मैंने दो लौंगें डाल दी हैं ये, और मैंने अच्छे से इसको चाय को घुमा दिया है, दूध भी खोलने के लिए रख दिया है। तो देखिए, देसी घी मैंने ले लिया है ये, और ब्रेड भी ये मैंने रख लिए हैं। और इसके बाद चाय को मैंने ढककर खुलाने के लिए रख दिया है, क्योंकि जब ढककर बनती है तो जल्दी से इसमें उबाल आ जाता है। और दूध भी ये उबलने के लिए तैयार है, इसको भी मैंने अच्छे से चला दिया है और थोड़ा सा सिम कर दिया है। उसके बाद देखिए, मैं जो चाय में दूध डालने वाली हूँ तो थोड़ा छान कर डालने वाली हूँ, क्योंकि इसमें चाय में मलाई ख़राब हो जाती है। देखिए, प्योर दूध है तो प्योर दूध पे मलाई भी अच्छी आती है, इसलिए मैंने दूध को छाना है और मलाई वेस्ट नहीं करी है मैंने। ये दूध में पीते समय काम आएगी। तो देखिए, नाश्ता बनाते समय मैंने थोड़ा सब्ज़ी का भी ये इंतज़ाम कर लिया, तो इसके लिए मैंने ये कुछ लहसुन की कलियाँ हैं जो मैं क्रश कर रही हूँ और इतने दूध और चाय में उबाल आता है अच्छे से। तो देखिए, मैं सब्ज़ी के लिए थोड़ा मसाला तैयार कर लेती। तो देखिए, चाय बन के तैयार हो चुकी है और अब मैं ब्रेड को जो फ्राई करने के लिए, ब्रेड को सेकने के लिए मैंने ये पैन रख दिया है और उस पर मैं ये दो से तीन चम्मच घी लगाने वाली हूँ। घी में ही मैं इनको सेकने वाली हूँ। तो पैन पे जो घी था मैंने वो चारों तरफ कर लिया है और देखिए, इस तरह से ये ब्रेड से मैंने रगड़ के इस पे मैं चार ब्रेड एक साथ सेकने वाली हूँ। काफ़ी बड़ा पैन है ये, चार ब्रेड आसानी से आ गए इस पर। और ऊपर से मैंने ये घी लगा दिया है। अच्छे से इनको दोनों साइड से दबा दबा के सेकना है।
अच्छे से घी लगाते हुए मैंने इनको एक बार साइड चेंज कर दी है और मैंने दोबारा इसको चेंज करके अच्छे से इनको सेक लिया है। और चार ब्रेड हमारे रेडी हो चुके हैं। इसके बाद में थोड़ा सा घी और लगाकर चार ब्रेड इस पर और सेकने वाली हूँ। इन चारों ब्रेडों को भी इसी तरह से मैं अच्छे से घी लगा के सेकूँगी। तो आज के नाश्ते में कुछ है भी नहीं है, बस हल्का फुल्का नाश्ता लेना है ये ब्रेड वाला। और अच्छे से इनको मैंने दोनों साइड से सेक लिया है। उसके बाद देखिए मैंने ये आलू बना, आलू उबालने के लिए रख दिए हैं। छोटे छोटे आलू थे ये, तो मैंने ये उबलने के लिए रख दिए हैं। इतने हम चाय नाश्ता करते हैं, अभी breakfast करते हैं, इतने हमारे ये आलू उबल कर रेडी हो जाएंगे। और दूध भी गर्म हो चुका है, तो मैंने दो गिलासों में दूध किया है और दो कपों में मैंने ये चाय की है, क्योंकि मैं ऋषि का चाय लेने वाले हैं और गर्व गर्व के डैडी दूध। तो देखिए दूध में मैंने ये चीनी डाल ली है और इसको अच्छे से मिला लिया है। और देखिए हमारा ये breakfast बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए नाश्ता हो चुका है और नौ बजने वाले हैं। मैंने चावलों के लिए भगोने में पानी रख दिया है और कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है और जल्दी से ये आलू छीलने हैं, क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ टमाटर और आलू तरी वाले। तो देखिए कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है और अब मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके बाद ये मैंने जीरा लिया है एक चम्मच और इसमें जो मैं ये खड़े मसाले लेने वाली हूँ उसमें इलायची, दो लौंग, कुछ काली मिर्च और दालचीनी का टुकड़ा। तो ये साबुत मसाले मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। तो देखिए तेल भी गर्म होने वाला है और मैंने चार से पाँच हरी मिर्च काट ली हैं और एक प्याज, मसाला और जीरा, जो खड़ा मसाला था और जीरा मैंने ऐड कर दिया है। और देखिए प्याज और हरी मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी हैं और थोड़ी देर इनको फ्राई करना है जब तक ये भुन जाती हैं। अब कुछ सूखे मसालों मैंने हल्दी आधा चम्मच और देखिए धनिया और जो बाकी मसाले थे सब ले लिए हैं। और जो ये मैंने क्रश करा हुआ लहसुन था वो मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि लहसुन मैंने बाद में डाला है। पहले अगर डालती क्रश करा हुआ है तो ये जल जाता मसाले में, इसलिए मैंने बाद में इस्तेमाल किया है ये। और अच्छे से इसको चलाना है।
तो देखिए जो मसाला था हमने जो लिया था ये सूखा, वो गीला करके और अब मैंने इसको डाल दिया है और अच्छे से इसको फ्राई करना है। और थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करने वाली हूँ मैं, ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए। और इसमें मैं ये टमाटर ऐड करने वाली हूँ। दो छोटे छोटे टमाटर लिए हैं मैंने, क्योंकि जब मैं पतले आलू बनाती हूँ तो उसमें जो टमाटर का स्वाद होता है वो अलग ही होता है। जब तक टमाटर नहीं होते मैं नहीं बनाती हूँ इस तरह घर पर ये। और देखिए मसाला अच्छे से ये फ्राई हो गया है। और आलू को भी मैंने ज़्यादा बारीक नहीं किया है, बस हाथ से ही हल्का सा इसको मेस किया है। मसाला हमारा भुन कर रेडी हो गया है देखिए अच्छे से। और इसमें मैं ये आलू ऐड करने वाली हूँ। आलू को अच्छे से चलाकर इसमें पानी ऐड करके मैं थोड़ी देर इसको चलाऊँगी। और जितना पानी हमें चाहिए वो पानी मैंने डाल दिया है। और उसके बाद प्लेट से ढककर मैं इसको 10 से 15 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ दूँगी। और उसके बाद देखिए पानी भी गर्म हो चुका था और मैंने गैस बंद कर दी थी क्योंकि पानी ज़्यादा खोल चुका था, सब्ज़ी में लगी हुई थी मैं। और अब ये चावल मैं इसमें ऐड कर दूँगी। सब्ज़ी भी बन रही है, चावल भी बन रहे हैं। और देखिए अब थोड़ा सा आटा तैयार करने की बारी है, तो अब मैं थोड़ा सा आटा लूँगी। आटा मैंने ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि चावल बन रहे हैं तो आटे, आटा कम ही इस्तेमाल करूँगी मैं। ज़्यादा रोटियाँ नहीं बनानी है मुझे, आठ से दस रोटियाँ बनानी हैं। और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करके और आटे को मल लूँगी, क्योंकि मैं बिना नमक के आटा नहीं मलती हूँ। जब मैं रोटियाँ बनाती हूँ तो इसमें थोड़ा या थोड़े से ज़्यादा मतलब मैं नमक ज़रूर डालती हूँ, क्योंकि ये जब नमक डालते हैं तो बच्चों को अच्छा लगता है और इसका स्वाद भी चेंज हो जाता है। तो देखिए आटे को अच्छे से मल लिया मैंने और मैंने आटा मल लिया है। उसके बाद मैं अब ये देखिए सब्ज़ी चेक करूँगी, सब्ज़ी हमारी बन चुकी है। और उसके बाद मैं ये चावल देखूँगी, चावल भी मैंने डाल दिए हैं और चावल भी थोड़े अभी कच्चे हैं, तो इनको थोड़ी देर के बाद मैं इनको, इनका पानी अलग कर दूँगी। तो सब्ज़ी बनकर हमारी रेडी हो चुकी है। इसको उतार के मैं एक साइड पर रख दूँगी। और देखिए चावल भी बन चुके हैं। वो जो चावलों का पानी था अब मैं उसको निकाल दूँगी अच्छी तरह से। चावलों का सारा पानी निकालना, थोड़ा भी पानी रहा तो चावल ख़राब हो जाएंगे। देखिए चावल भी तैयार हो चुके हैं और चावलों को भी मैंने ये हटा के रख दिया एक साइड और तवा गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। और जो आज बनाने वाली हूँ मैं ये पलोथन वाले फुलके। तो पानी के हाथ की रोटी नहीं बनानी है, आज मैं फुलके बनाने वाली हूँ।
तो देखिए लोइयाँ मैंने बना ली हैं, उसके बाद रोटी बेलना मैंने स्टार्ट कर दी है। तो आज के खाने में मैंने कुछ ख़ास स्पेशल डिश नहीं बनाई है, सादे सिंपल आलू की सब्ज़ी, आलू और टमाटर की सब्ज़ी बनाई है मैंने। तो देखिए तवा भी गर्म हो चुका है और दूसरा फुल्का भी मैंने बेल लिया है। ये दस बजे तक खाना बनाना होता है क्योंकि दस बजे के बाद उनका ड्यूटी टाइम शुरू हो जाता है। तो दस बजे वो खाना खा के आराम से घर से निकल जाते हैं। और उसके बाद अब तो छुट्टियाँ चल रही हैं तो बच्चे भी घर पर हैं, तो उसके बाद हम सब लोग भी खाना खा लेते हैं। देखिए आज का जो हमने ब्लॉग बनाया है सिर्फ ये कि हमारा छः बजे जो होता है breakfast का टाइम होता है और दस बजे तक जो मुझे खाना रेडी करना होता है। दस बजे या दस बजे के बाद जो है हम खाना खा लेते हैं। ग्यारह भी बज जाते हैं मुझे खाने में क्योंकि घर के काम इतने होते हैं, कभी-कभी टाइम नहीं मिलता तो थोड़ा खाना लेट हो जाता है मेरा। तो देखिए मैंने कुछ फुलके बना लिए हैं और गरम-गरम फुलकों पर ये मैं घी लगाकर और हॉट पॉट में रखने वाली हूँ क्योंकि अभी गरम-गरम फुलके हैं तो मैं घी लगा दूँगी इन पर और उसके बाद हॉट पॉट में रखूँगी तो ये रोटियाँ हमारी गर्म रहती हैं। सारी रोटियों से इसी तरह से घी लगा लेना है। तो देखिए रोटियाँ बन चुकी हैं सारी और गर्व को भूख लगी है तो कुछ कह रहा मेरे से, अब बच्चों को भी खाना दूंगी। उससे पहले मैं जो ये पलोथन से ये सब इधर उधर हो जाता है, थोड़ा इसे साफ़ करके और ये सामान हटा के मैं रख दूँगी। और थोड़ी सी सफाई करने के बाद उसके बाद मैं बच्चों को खाना दूँगी। अगर हम आपको हमारा ये आज का ब्लॉग पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो देखिए यहाँ पर मैंने थाली लगा दी है, कुछ चावल, आलू की सब्ज़ी और घी लगे फुलके। थोड़ा सा सब्जी में देसी घी डालना है। और देखिए तैयार है आज का हमारा लंच। तो आपको कैसा लगा हमारा ब्लॉग ज़रूर बताना कमेंट्स में। धन्यवाद।